ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो। दोस्तों, आप सभी का बहुत स्वागत है। जब कभी भी व्यक्ति बहुत सारी परेशानियों में एक साथ घिर जाता है, चाहे वो पारिवारिक रूप से हो, आर्थिक रूप से हो या स्वास्थ्य को लेकर हो सकता है, जब ऐसी परिस्थितियों में व्यक्ति बहुत दिनों से फंसते जाता है और वो चारों तरफ से उसे निकलने का रास्ता नहीं दिखाई देता है, उसे उन हालातों में कुछ न कर पाने का गिल्ट होता है और वो कुछ नहीं कर पाता है, तो बहुत हताश और निराश हो जाता है। ऐसी परिस्थितियाँ जब कभी भी किसी जातक के साथ होती है जीवन में कि जब वहाँ से निकलने का उसे रास्ता नहीं सूझ रहा है, ऐसी परिस्थितियों को शनि की ही परिस्थितियाँ कहते हैं कि कहीं ना कहीं आपकी कुंडली में शनि का प्रभाव है, शनि की महादशा, अंतर्दशा या शनि के किसी भी नकारात्मक प्रभाव में आपका जीवन घिरा हुआ है। यहाँ पर सभी परिस्थितियाँ विशेष परिस्थितियों की बात कर रहा हूँ, सामान्य स्थिति में अच्छा और बुरा सबके साथ चलता रहता है, लेकिन स्थितियाँ इतनी गंभीर हो चुकी है कि हमें समझ ही नहीं आ रहा है। और अगर आप अपने आप के जीवन को छः महीने, साल भर, दो साल, पाँच साल, एक टेन ईयर, आप कोई सा भी समय डिसाइड कर ले अपने जीवन का बीता हुआ, आप उसमें देखिए कि कहाँ से चीज़ें ख़राब होना शुरू हुई। जब आप वो वहाँ से चीज़ों को ऑब्जर्व करेंगे तो आपको खुद समझ आ जाएगा कि हाँ, यहाँ से कोई ना कोई हमारी कुंडली में बदलाव हुआ है और उस वजह से यह जो परिस्थितियाँ वर्तमान हमारी जा रही है, यह आगे बढ़ रही है। तो किसी भी जातक का अगर शनि के फेर में फंस जाना, चाहे वो आर्थिक रूप से किसी भी तरह से, आपने किसी से कर्जा ले लिया हो, कर्ज नहीं दे पा रहे, या आपने किसी को धन दिया वो लौटा नहीं रहा, झूठे मुकदमे होना, केस होना, लोग आपके बारे में गलत बातें करना, विभागीय केस होना, किसी व्यक्ति द्वारा झूठा फंसाया जाना, साथ ही साथ जीवन में जो व्यापार बहुत अच्छा से चल रहा था या पहले हम बहुत कमा रहे थे, अब कमाई में बहुत ज़मीन आसमान का अंतर आ जाना, तो ये सब शनि के इर्द गिर्द वाली घटनाएँ ही हैं जो किसी भी जातक के साथ जीवन में होती है। अगर ऐसी कोई भी घटना है जिनसे आप घिर चुके हैं और आपको इन परिस्थितियों से बाहर निकलना है, तो ये वीडियो यहाँ से पूरा देखना, जो बातें मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ उन्हें बहुत बारीकी से समझ लेंगे, आप अपनी मदद ज़रूर कर पाएंगे। आप सभी से एक निवेदन है कि चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें। और तीसरी बात है कि अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, स्क्रीन पर नंबर चल रहा है, उसका फीस और शुल्क लागू है दोस्तों। जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान पता होना अनिवार्य है। आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर बात करें, जो भी आपकी समस्या होगा उसका एक सकारात्मक समाधान आपको ज़रूर मिलेगा। जब कभी भी ऐसी परिस्थितियाँ किसी भी जातक के जीवन में शुरू हो जाती है तो मूल रूप से कुछ बातें हैं जिन्हें आपको बहुत फॉलो करने की आवश्यकता है। सबसे पहला जो काम आपको करना है कि नियमित सुबह उठें। सुबह उठने के बाद में अपने घर में, जो भी आप घर में रहते हैं उस घर में पूर्व की दिशा में मुख करके एक तेल का या सरसों के तेल का दीपक लगाए, घी का दीपक लगाए और बजरंग बाण का पाठ तीन बार आपको करना है, एक बार नहीं तीन बार। उसका शीर्षक निश्चय प्रेम प्रतीक शुरू जो होता है वो हनुमान चालीसा और बजरंग बाण में अंतर है, तो बजरंग बाण का पाठ करना है तीन बार नियमित सुबह सूर्य उदय के बाद।
दूसरा प्रयोग आपको करना है कि जो भी अपने घर के आसपास पार्क हो या अपने घर में गमले में पीपल के वृक्ष को रोपित कर दें और थोड़ा बड़ा करें और किसी भी सुनिश्चित जगह पर उसे रोपित कर दें ताकि वो वह जो पौधा है वो वृक्ष में बदल जाए। ऐसा करने से शनि के आधे से ज़्यादा समस्याओं से आपको समाधान मिल जाएगा और आपके जीवन में इसका जो फ़ायदा भी है वो भी बहुत सडन दिखाई देगा कि आपके काम बनेंगे, जो काम नहीं हो रहे उन कामों में तेज़ी आएगी और आप खुद अनुभव करेंगे कि एक बहुत बड़ा सकारात्मक बदलाव हो रहा है। चौथा जो काम, तीसरा जो काम आपको करना है कि जो भी वृद्धाश्रम हो, जो भी दिव्यांग आश्रम हो, जो भी असहाय आश्रम हो, रेन बसेरा हो, ऐसी जगहों पर जहाँ कोई ऐसी जगहों पर आपको अन्न डोनेट करें, वस्त्र डोनेट करें, चप्पल डोनेट करें, जो भी आप दे पाएँ वो चीज़ें ज़रूर डोनेट करें। जब ये प्रयोग आप करेंगे तो इससे बहुत हद तक आपके शनि से जुड़ी हुई जितनी समस्या उनका समाधान आपको ज़रूर मिलेगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। ओम नमः शिवाय।